गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के वीडियो सेशन में हम लोग एडजेक्टिव के साथ फिक्स Preposition देखेंगे। इसके पहले नाउन के साथ जो फिक्स Preposition वाली बात थी वो समाप्त हो चुकी है, उसमें थोड़े से नाउन बच गए हैं, तो वो जो नाउन जो शेष बच गए हैं हम उनको एडजेक्टिव वाले वीडियोस में ही हम उनको एडजस्ट कर देंगे। इसके पहले वाले वीडियोस में हम लोगों ने नाउन के साथ फिक्स Preposition देखा है और उससे भी पहले वाले वीडियोस में वर्ब के साथ फिक्स Preposition होगी। ये वर्ब, नाउन और एडजेक्टिव के साथ फिक्स Preposition मिल करके पूरे आपके Preposition के पैकेज तैयार करते हैं। तो आज के हमारा जो वीडियो सेशन होगा, आज हम लोग एडजेक्टिव के साथ टू का यूज देखेंगे। देखेंगे कि कुछ पार्टिकुलर ऐसे एडजेक्टिव हैं और पार्टिसिपल हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि पास्ट पार्टिसिपल भी एडजेक्टिव का काम करता है, ठीक है ना, तो उसको एडजेक्टिव के कैटेगरी में ही रखा गया है। तो आज के वीडियो सेशन में हम लोग एडजेक्टिव के साथ टू का यूजेस देखेंगे। ये काफी आपके लिए इंपॉर्टेंट ये वीडियो सेशन होंगे। लगभग सभी तरह के परीक्षाओं में आपको फिक्स एडजेक्टिव के साथ फिक्स Preposition जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है ना। और कई एग्जाम्स में तो आपको ढेरों सारे Preposition के आपको क्वेश्चंस मिलेंगे देखने को। तो आज के वीडियो सेशन में हम कुछ Important Adjective की बात करेंगे जो कि अपने साथ Preposition टू लेते हैं। देखिए, अब हम बात करते हैं कुछ हिंदी में पहले शब्दों को लेते हैं, फिर उसका इंग्लिश हम लोग देखेंगे। जैसे कि अगर हम बात करते हैं अनुकूल, अगर हमें अनुकूल कहना है, ठीक है, तो अनुकूल कहने के लिए हमारे पास कितने वर्ड हैं? जो भी वर्ड है, जो भी एडजेक्टिव है, जो अनुकूल का अंग्रेजी बनाते हैं, वो सभी के सभी के साथ Preposition टू का प्रयोग होता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं अनुकूल के लिए तो हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, जैसे कि कंड्यूसिव अनुकूल, कंजेनियल अनुकूल, ठीक है ना। कोई चीज अगर अगर फेवरेबल है तो आपके फेवर में है, मतलब अनुकूल। अनुकूल और प्रतिकूल क्या होता है? देखिए, जो आपका फेवर कर दे वो अनुकूल होता है और जो आपके खिलाफ चला जाए वो प्रतिकूल होता है, ठीक है ना। अनुकूल प्रतिकूल का मतलब आप ऐसे समझिए। तो ये तीन वर्ड मैंने लिखा है, ये इस तरह के वर्ड्स हैं जो कि आपको बार बार देखने को मिलेंगे। इसके अलावा भी और भी वर्ड्स हो सकते हैं, लेकिन मैं उन वर्ड्स के बारे में बात कर रहा हूं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी फ्रीक्वेंसी बहुत हाई फ्रीक्वेंसी के ये वर्ड है, ठीक है। तो कंड्यूसिव अनुकूल, कंजेनियल अनुकूल और फेवरेबल अनुकूल, ठीक है। अब इनके साथ हम जो Preposition का जो यूज करते हैं, इनके साथ फिक्स Preposition टू का प्रयोग होता है। पहले आप ऐसे समझे। चलिए एक सेंटेंस से इनको समझा जा सकता है। जैसे कि अगर हमें कहना है।
चलिए आप इस वाक्य को देखिए क्या कह रहा है, काली मिट्टी कपास के लिए अनुकूल होता है, ठीक है ना। कपास के लिए जो आइडियल मिट्टी होता है वो काली मिट्टी होता है। चलिए इसको हम थोड़ा सा देखते हैं ये कैसे बनेगा। तो हम कैसे इसको लिखेंगे, ब्लैक सॉइल, चलिए इज, चलिए इसके पिछले वाली वीडियोस में मैं एक आपको बेसिक बात बताया था कि किसी एडजेक्टिव के बाद, सॉरी किसी सब्जेक्ट के बाद यदि हमें एडजेक्टिव का प्रयोग करना है तो हम सब्जेक्ट और एडजेक्टिव के बीच में ना बी का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। हम डायरेक्ट सब्जेक्ट के बाद एडजेक्टिव नहीं लिख सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान दिया जाए। इसलिए यहाँ पर हमें देखिए ता है ती है, आप हिंदी को नहीं लेके चले, ठीक है ना, क्योंकि हमें सेंटेंस किससे बनाना है, हमें सेंटेंस किसी वर्ब से नहीं बनाना है, हमें सेंटेंस एडजेक्टिव से बनाना है, ठीक है ना। अगर वर्ब से बनाना होता तब हम ये देखते कि ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का वाक्य है क्योंकि अंत में ता है ती है। अब ता है ती है ना देखिए, क्योंकि हमारा जो सेंटेंस का जो अभी जो कंस्ट्रक्शन होगा वो एडजेक्टिव के माध्यम से होगा। तो हम इस बात को कैसे लिखेंगे, ब्लैक सॉइल इज, चलिए अब हम लिखते हैं कंड्यूसिव, अनुकूल के लिए हम एक वर्ड यहाँ चुनाव करते कंड्यूसिव का, हालांकि आप कंजेनियल और फेवरेबल का भी यूज कर सकते हैं, ओके। तो ब्लैक सॉइल इज कंड्यूसिव. अगर हम हिंदी के रास्ते चलते हैं, देखिए हिंदी क्या है, लिए, तो लिए के लिए आमतौर पर ना हम लोग फोर का यूज करते हैं, ठीक है ना। लिए के लिए आमतौर पर जो वर्ड होते हैं वो फोर होते हैं, लेकिन हमें ये समझना है कि कंड्यूसिव लेता क्या है, हमको उसको देखना है। तो फिर पता चला कि कंड्यूसिव के साथ Preposition to का प्रयोग होता है, तो हमारा पूरा वाक्य इस तरह से बनेगा, ठीक है ना, black soil is conducive to cotton, ठीक है। चलिए अब हम इसके अपोजिट पर बात करते हैं, अनुकूल का अपोजिट क्या होता है। अनुकूल का अपोजिट होता है प्रतिकूल। आते हैं अब प्रतिकूल के भी जो वर्ड होंगे जो आपके खिलाफ काम करेंगे। प्रतिकूल का मतलब क्या होता है, जो आपके फेवर में ना हो, आपके खिलाफ काम करे। अब इसके भी जो वर्ड्स होंगे उनके साथ भी Preposition हम टू का प्रयोग करेंगे। जैसे कि अगर हम बात करते हैं, देखिए वहां पर फेवरेबल है, अब हम एक वर्ड ले सकते हैं अनफेवरेबल। कोई चीज अगर अनफेवरेबल है इसका मतलब है कि वो प्रतिकूल है। चलिए प्रतिकूल के लिए हमारे पास और भी वर्ड है जैसे कि एडवर्स, ठीक है ना, ये बहुत बढ़िया वर्ड है, एडवर्स जो है ना वो बहुत बढ़िया वर्ड है, ठीक है ना। और भी कई तरह के वर्ड हो सकते हैं, लेकिन ये जो दो वर्ड है ना आपके यूज के वर्ड हैं। अब इनके साथ भी यदि हमें Preposition का यूज करना है तो Preposition हम टू का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। एडवर्स और अनफेवरेबल का अर्थ होता है प्रतिकूल। तो बच्चों हमें समझ हमें समझ में आ रहा है कि आपको ये अनुकूल और प्रतिकूल वाली बात समझ में आ जाएगी, आ गई होगी। अगर कोई चीज आपके लिए अनुकूल है या वो चीज प्रतिकूल है तो इसके साथ लगने वाले Preposition जो होंगे वो टू होंगे। चलिए इसी प्रकार हम कुछ और भी दूसरे शब्द लेते हैं जो अनुकूल के सिनोनिम्स के तौर पर काम कर सकते हैं। जैसे देखिए लाभदायक और हानिकारक, ये भी तो अनुकूल प्रतिकूल है, जो आपके लिए लाभदायक है वो आपके लिए अनुकूल है और जो आपके लिए हानिकारक है आपके लिए प्रतिकूल है। तो चलिए लाभदायक के कुछ वर्ड्स को हम देखते हैं।
लाभदायक के लिए और हमारे पास क्या क्या वर्ड है, मतलब इस ये जो वर्ड्स होंगे ना वो इसके सिनोनिम्स भी हो सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, लाभदायक के लिए दो वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड होते हैं, आपको बार बार सेटों में देखने को मिलेंगे। तो एक होगा बेनिफिशियल और एक होगा एडवांटेजियस, एक होगा बेनिफिशियल और एक होगा एडवांटेजियस, ठीक है ना। ये दो वर्ड हैं जो कि बार बार आपको सेट में देखने को मिलेंगे, कई बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं कि बेनिफिशियल के साथ क्या PREPOSITION आता है, एडवांटेजियस के साथ क्या आता है, ठीक है ना। तो ये बेनिफिशियल और एडवांटेजियस के साथ हम PREPOSITION टू का प्रयोग करते हैं। ये फिक्स PREPOSITION है, ये चेंज नहीं होने वाले हैं। जैसे कि आप इस वाक्य को देखें, अगर एक सिंपल सा वाक्य लिखते हैं, योगा इज बेनिफिशियल, ठीक है ना, yoga is beneficial to health, जो योगा है वो हेल्थ के लिए क्या है, लाभदायक है। इसी प्रकार हानिकारक, अब हानिकारक के लिए हमारे पास ना काफी वर्ड है। हानिकारक आप इसको कह सकते हैं घातक। देखिए शब्द अलग अलग है लेकिन सेंस एक ही है, ठीक है ना। अगर कोई चीज अगर आपके लिए हानिकारक है तो इसका मतलब है कि वो आपके विरुद्ध काम करेगा। चलिए अब हम इसके लिए कुछ एडजेक्टिव को देखते हैं जो हानिकारक का अंग्रेजी होगा। उसमें हम लोग देखते हैं क्या हमें मिलता है, इंजूरियस, हार्मफुल, ठीक है ना। चलिए प्रिजुडिशियल, डेट्रीमेंटल, ठीक है ना, ये डेट्रीमेंटल है। अच्छा, इसके बाद हम ले लेते हैं इनिमिकल। ये इतने वर्ड जो है ना ये पॉपुलर वर्ड्स है, ये सब वर्ड्स आपको बार बार देखने को मिलेंगे। तो हम क्या देख रहे हैं कि ये हानिकारक के words injurious, harmful, prejudicial, detrimental और इनिमिकल, ये कॉमन ऐसे वर्ड्स है जो कि हानिकारक, घातक जैसे शब्दों का अर्थ ये देते हैं, ठीक है ना। और इनके साथ अगर हम PREPOSITION की बात करते हैं तो इनके साथ लगने वाले PREPOSITION जो होंगे वो टू होंगे। आपने एक पॉपुलर एड देखा होगा, ठीक है ना, वो एड क्या होता है, वो इस तरह से आपको एड देखने को मिल जाएगा। चलिए सेंटेंस देखा जाए कैसे आपको एड एक देखने को मिलेगा, tobacco is injurious to health, ठीक है ना। इसका हिंदी क्या होता है कि जो तंबाकू होता है वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, स्वास्थ्य के लिए घातक होता है। इसी तरीके से आप हार्मफुल, प्रेजुडिशियल, डेट्रीमेंटल और इनिमिकल का आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि एक पूरा एक सब एक पूरा कंप्लीट वाक्य को देखा जाए।
चलिए एक सेंटेंस को देखते हैं। चलिए ये क्या कर रहा है कि भाई भतीजावाद, अगर आप वाक्य को देख रहे हैं तो क्या कर रहा है कि भाई भतीजावाद लोकतंत्र के लिए हानिकारक है। चलिए इसके इसको हम बनाते हैं, ये कैसे ये बनेगा। चलिए भाई भतीजावाद का जो वर्ड होगा वो होगा निपोटिज्म, ठीक है ना। निपोटिज्म का मतलब होता है कि अपने व्यक्ति को फेवर करना, निपोटिज्म इज। चलिए अब हम हानिकारक के लिए और भी वर्ड हम दूसरा यूज कर सकते हैं, जैसे डेट्रीमेंटल, जैसे इनिमिकल। तो क्या लिखा जा सकता है, निपोटिज्म इज इनिमिकल टू, चलिए लोकतंत्र के लिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, डेमोक्रेसी, ठीक है ना। तो ये हमारा वाक्य कंप्लीट हो गया। तो इस प्रकार हम क्या देखते हैं कि लाभदायक और हानिकारक के जो भी एडजेक्टिव होंगे उनके साथ लगने वाले प्रीपोजिशन टू होंगे। चलिए बात को हम लोग आगे देखते हैं। देखिए नजदीक अथवा समीप एक ही चीज है, नजदीक समीप एक ही चीज है, ठीक है ना। इससे रिलेटेड दो वर्ड है जो कि अपने साथ प्रीपोजिशन टू लेता है। एक, एक हमारा एडजेक्टिव है एडजेसेंट और एक वर्ड है क्लोज, ठीक है ना, जिसका अर्थ होता है नजदीक समीप। इसके साथ लगने वाले जो प्रीपोजिशन होंगे वो टू होंगे, एडजेसेंट टू क्लोज टू, ठीक है ना। आप आसानी से इससे आप वाक्य को डील कर सकते हैं। जैसे कि एक सिंपल सा एक वाक्य देखिएगा, चलिए ठीक है, ये क्या इसका हिंदी निकलेगा, द ड्रेन्स, ठीक है ना, एडजेसेंट टू द एरिया, यानी कि क्षेत्र से सटे हुए, क्षेत्र के नजदीक जो नाले बहते हैं, ड्रेन्स का मतलब नाला होता है, ठीक है ना, वो कौन सा स्मेल देते हैं, तो फेटिड स्मेल देते हैं। फेटिड स्मेल का मतलब होता है बैड स्मेल, मतलब दुर्गंध। इसको अगर सिंपल भाषा में अगर हम कहें तो फेटिड स्मेल का अर्थ होता है दुर्गंध। तो देखिए ये सब एडजेसेंट का यूज है, ठीक है ना। इसी तरह से हम जहां पर हम एडजेसेंट लिखे वहां पर हम क्लोज भी लिख सकते हैं। चलिए तो ये हमें समझ में आ गया होगा कि नजदीक और समीप के ये दो कॉमन वर्ड है, एडजेसेंट और क्लोज। और भी वर्ड हो सकते हैं जैसे एडजॉइनिंग, जैसे नियर, लेकिन ये सेटों में मिलने वाले आपको वर्ड्स हैं, ये वैसे वर्ड्स हैं जो कि परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं।
चलिए हम लोग कुछ और वर्ड्स को देखते हैं। देखिए कुछ इस प्रकार के एडजेक्टिव हैं जिनका अंत जो होता है ना वो ओ आर, ओ आर से होता है। कुछ इस प्रकार के एडजेक्टिव हैं जिनका अंत ओ आर से होता है, और ये एडजेक्टिव जो है ना एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से सुपर ये एडजेक्टिव है, आप ऐसे समझिए। इनके साथ जो प्रीपोजिशन आमतौर पर हम टू का प्रयोग करते हैं, जैसे कि अब उन एडजेक्टिव को देखा जाए जो जिनका अंत ओ आर से होता है, तो ऐसे एडजेक्टिव में सीनियर, जूनियर, इंफीरियर, सुपीरियर, ठीक है ना, प्रीफरेबल, इसमें थोड़ा सा ई आर नहीं लगा है लेकिन ये भी वर्ड काफी इस्तेमाल होता है। चलिए तो हम क्या देख रहे हैं कि सीनियर, जूनियर, इंफीरियर, सुपीरियर और प्रीफरेबल, ये पांच ऐसे एडजेक्टिव हैं जिनके साथ आमतौर पर आपको जब कॉमन एरर मिलेंगे, सेंटेंस इंप्रूवमेंट इन पर मिलेंगे, तो आमतौर पर इनके साथ देन का यूज होता है। थोड़ा ध्यान दिया जाए क्वेश्चन में, क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, इनके साथ देन का यूज करके पूछा जाता है, जबकि इनके साथ क्या होना चाहिए, इनके साथ टू होना चाहिए। सपोज कीजिए कि एक वाक्य इस तरह से है, एक कॉमन एरर का वाक्य इस तरह से है, आई एम, एक बहुत सिंपल सा वाक्य लेके चलता हूं, I am senior than you, मैं तुमसे सीनियर हूं। चलिए अब ये जो वाक्य है ना, ये वाक्य पूरी तरह से गलत है। गलत का रीजन क्या है कि सीनियर एक एडजेक्टिव होगा, ठीक है ना, जिसके साथ हम प्रीपोजिशन देन का प्रयोग ना करके किसका प्रयोग करेंगे, टू का प्रयोग करेंगे। चलिए इसका हिंदी देख लिया जाए। सीनियर मतलब बड़ा, जो पद में सीनियर है पद, पद में बड़ा है, ठीक है ना, उम्र में सीनियर है, उम्र में बड़ा है। चलिए जूनियर मतलब छोटा, इंफीरियर मतलब निचला, घटिया, ठीक है ना, कोई चीज यदि निचला स्तर का है, घटिया स्तर का है, तो वो इंफीरियर है। इसी तरह से सुपीरियर का मतलब होता है बड़ा, श्रेष्ठ, ठीक है ना, कोई व्यक्ति किसी से श्रेष्ठ है तो उसे वो सुपीरियर है। और प्रिफरेबल का मतलब है कि जिस चीज को ज्यादा पसंद किया जाता है ना उसको प्रिफरेबल कहते हैं। जैसे कि अगर एक एग्जांपल देखा जाए प्रिफरेबल से, इस तरह के कॉमन एरर आपको काफी देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। अगर भारत में बात करते हैं, in India, in India tea is preferable, थोड़ा ध्यान दिया जाए, tea is preferable than coffee. Bharat में जो होता है वो कॉफी के मुकाबले चाय को ज्यादा पसंद किया जाता है। फिर वही गलती है, प्रिफरेबल एक ऐसा एडजेक्टिव है जिसके साथ हम देन का प्रयोग ना करके, ठीक है ना, किसका प्रयोग करते हैं, टू का प्रयोग करते हैं। तो बच्चों ये काफी इंपॉर्टेंट एडजेक्टिव्स है जिनके साथ हम प्रीपोजिशन टू का प्रयोग करते हैं। चलिए कुछ हम आगे और बात को लेके चलते हैं।
देखिए कुछ हमारे पास एडजेक्टिव है जो कि एक से ज्यादा प्रीपोजिशन लेता है, ठीक है ना। कुछ हमारे पास एडजेक्टिव है जो कि एक से ज्यादा प्रीपोजिशन लेता है, ठीक है ना। हम उनके साथ टू के अलावा हम फोर भी यूज कर सकते हैं। देखिए आवश्यक अथवा जरूरी, ठीक है ना, कोई चीज आवश्यक है अथवा कोई चीज जरूरी है, इसके लिए हमारे पास चार इंपॉर्टेंट एडजेक्टिव है। थोड़ा सा वर्ड को देखा जाए, वैसे कौन कौन सा भाई एडजेक्टिव है जो आवश्यक या जरूरी का अर्थ बताएगा, ठीक है ना। तो इससे रिलेटेड हमारे पास चार एडजेक्टिव है। पहले लेके चलते एसेंशियल, चलिए इसके बाद हम लेके चलते हैं नेसेसरी। हमारे पास अगला जो एडजेक्टिव है वह है इंडिस्पेंसेबल, और एक जो है वह है वाइटल। देखिए ये चार इंपॉर्टेंट एडजेक्टिव है, ठीक है ना, जिनके साथ हम प्रीपोजिशन टू के अलावा, जिनके साथ हम प्रीपोजिशन टू के अलावा हम फोर का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। मतलब इनके ये डबल प्रीपोजिशन लेने वाले एडजेक्टिव है। टू लगता है इनके साथ, फोर भी लगता है। थोड़ा सा देखा जाए, कुछ वाक्यों को देखा जाए जिससे कि आपको एसेंशियल, नेसेसरी और इंडिस्पेंसेबल की यूज समझ में आ जाएंगे। चलिए ये थोड़ा सा देखा जाए, इसको ये कह रहा है क्या कि पैसा प्रसन्नता के लिए जरूरी नहीं होता है। ऐसा जरूरी नहीं कि प्रसन्नता पैसा से ही आए, कहने का तात्पर्य है। इसको हम कैसे, इसको अगर हम बनाना है तो कैसे बनाएंगे, मनी इज नॉट एसेंशियल. देखिए अब यहाँ पर हमारे पास दोनों विकल्प काम करेगा, ठीक है ना। हमारे साथ यहाँ टू भी काम करेगा, फोर भी काम करेगा। टू को हम प्रीफर कर रहे हैं। चलिए तो money is not essential to happiness, money is not essential to happiness, ठीक है ना। लेकिन अगर आपको जब ये क्वेश्चन जब मिलेंगे, जब क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जामिनेशन में, तो दोनों में से एक ही प्रीपोजिशन रखा जाएगा। अगर दोनों अगर दे दिया, मान के चले कि आप पूछ सकते हैं कि सर अगर दोनों दे दे तो क्या करेंगे, तो हम टू को प्रीफर करेंगे। बस हम आपको यही कहेंगे, फोर का यूज गलत नहीं होगा, वाक्य के अनुसार फोर का यूज गलत नहीं होगा, लेकिन हम प्रीफर टू को करेंगे। चलिए कुछ और एग्जाम्पल को देखा जाए।
चलिए ये क्या कह रहा है, विटामिन ए, ठीक है ना, आपने साइंस में पढ़ा होगा, vitamin A is indispensable to good eyesight. इसका हिंदी क्या निकल कर आएगा कि जो विटामिन ए है वो अच्छे आंखों के रोशनी के लिए क्या है, जरूरी है, ठीक है ना। तो इसी तरह से हम नेसेसरी और वाइटल का भी प्रयोग कर पाएंगे। अगर आप अगर ये एसेंशियल और इंडिस्पेंसेबल समझ रहे हैं तो उसी प्रकार से आप नेसेसरी और वाइटल से भी सेंटेंस को बना सकते हैं। चलिए हम बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। देखिए आपका बिहेवियर किसी के प्रति कैसा हो सकता है, आपका बिहेवियर किसी के प्रति अच्छा भी हो सकता है और आपका बिहेवियर किसी के प्रति खराब भी हो सकता है, ठीक है ना। तो चलिए इसके लिए चार हमारे पास वर्ड है अच्छा और खराब कहने के लिए। ये बिहेवियर का ये, ये बात करेंगे, ठीक है ना। चलिए देखते हैं वो क्या है। आप किसी के प्रति अच्छे हो सकते हैं, नाइस हो सकते हैं, आप किसी के प्रति पोलाइट हो सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, मतलब नाइस मतलब सुंदर, पोलाइट मतलब नंबर एक ही चीज है कि आप पॉजिटिव आपका व्यवहार रहेगा, ठीक है ना। आप किसी के प्रति फ्रेंडली हो सकते हैं, या अगर हम इसकी बात ना करें, अगर इन तीनों का उल्टा लेके चले तो आप किसी के प्रति उदंड हो सकते हैं। चलिए आप किसी के प्रति दयालु हो सकते हैं, एक और ले लिया। चलिए ये काइंड, नाइस, पोलाइट, फ्रेंडली और र्यूड, थोड़ा ध्यान दिया जाए। आमतौर पर इनके साथ हम Preposition to का प्रयोग करते हैं, लेकिन थोड़ा ध्यान दिया जाए एक खास पैटर्न में, एक खास पैटर्न में काइंड के साथ, नाइस के साथ, है ना, ऑफ भी लगता है। अभी हमारा फोकस ऑफ की ओर नहीं है, जब हम ऑफ वाले जब वीडियो सेशन की में आएंगे तब हम और बात करेंगे। अभी हमारा फोकस है कि काइंड, नाइस, पोलाइट, फ्रेंडली और र्यूड अपने साथ टू कैसे लेगा। देखिए ये काइंड टू भी लेता है, काइंड ऑफ भी लेता है, नाइस टू भी लेता है, नाइस ऑफ भी लेता है। तो ऑफ जिस पैटर्न पर लेता है ना उसका ढांचा अलग है, ठीक है ना। हम ऑफ वाले वीडियो में हम उसको देखेंगे। अभी हमारा जो कंसंट्रेशन होना चाहिए वो टू की ओर होना चाहिए, ठीक है ना। ये काइंड का मतलब दयालु, दयालु का मतलब क्या है, बिहेवियर, आपका बिहेवियर किसी के प्रति, ठीक है ना। जैसे कि सपोज कीजिए कि अगर वाक्य हमारा इस तरह से हो, चलिए आप इस वाक्य को देखिए, भगवान मेरे प्रति दयालु है। इसका सेंस क्या है कि अभी आपका सब कुछ अच्छा हो रहा है और आप इसके लिए भगवान को थैंक्स कह रहे हैं, ठीक है ना। चलिए भगवान मेरे प्रति दयालु है, इसको हम कैसे बनाएंगे, तो हम कैसे लिखेंगे, God is kind to me, God is kind to me. कुछ और एग्जांपल से इसको और बेहतर समझा जा सकता है। देखिए तो चलिए ये एक वाक्य है, हम इसको थोड़ा अलग तरीके से बनाना चाहते हैं। जैसा हिंदी में चीज का जिक्र है हम उस तरह से नहीं बनाना चाहते, इसको हम बनाना चाहते हैं र्यूड से, ठीक है ना। मैनेजर ने उसके साथ उदंडता पूर्वक व्यवहार किया, यानी कि मैनेजर का व्यवहार उसके प्रति खराब था। चलिए, तो ये जो तीन है, ये सॉरी ये जो चा, तीन चार हैं, ये पॉजिटिव व्यवहार बताएंगे। और र्यूड का मतलब क्या होता है? उदंड। र्यूड का हिंदी क्या होता है? उदंड, ठीक है ना, खराब, मतलब उदंड का मतलब खराब। देखिए जो र्यूड क्या होगा वो माइनस बिहेवियर बताएगा, मतलब निगेटिव बिहेवियर बताएगा। और ये जो चार वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं ये आपका बिहेवियर किसी के प्रति पॉजिटिव बिहेवियर को दिखलाएगा। चलिए क्या कर रहा है, मैनेजर ने उसके साथ उदंडता पूर्वक व्यवहार किया। इसको हम कैसे लिखेंगे? सिंपल तरीके से इसको लिखा जा सकता है, ठीक है ना। द मैनेजर, कैसे लिखेंगे? द मैनेजर वाज र्यूड, थोड़ा ध्यान दिया जाए, और सीधे सीधे हम ऐसे लिख देंगे the manager was rude to him, बस हो गया। ये इतना काफी है, इतना बड़ा हिंदी के लिए इतना छोटा अंग्रेजी काफी है। जो बात हिंदी में लिखा था वही बात अंग्रेजी में हो गया, ठीक है ना। तो मैनेजर का जो बिहेवियर था उस व्यक्ति के प्रति रूड बिहेवियर था। एक बहुत ही अच्छा प्रोवर्ब है, प्रोवर्ब के रूप में इस्तेमाल होता है, थोड़ा उसको देखा जाए। प्रोवर्ब क्या कहता है? चलिए ये प्रोवर्ब क्या कहता है, कह रहा है क्या, if you are nice to someone, nice का मतलब सुंदर नहीं है, आप किसी के प्रति सुंदर हैं ऐसा भाव नहीं है। इसका मतलब क्या है कि अगर आप किसी से अगर उचित व्यवहार करते हैं, ये बिहेवियर मैं पहले बता चुका हूं कि नाइस, काइंड, पोलाइट, यहाँ पर बिहेवियर को दिखलाएगा, ठीक है ना। आपका बिहेवियर किसी के प्रति कैसा है, तो क्या कहा गया है कि if you are nice to someone, यदि आप किसी के प्रति अगर अच्छा व्यवहार रखते हैं, ठीक है ना, पॉजिटिव व्यवहार रखते हैं, तो वो व्यक्ति चाहे लाख बुरा क्यों ना हो, वो अभी आपके प्रति कैसा व्यवहार रखेगा, वो भी आपके प्रति अच्छा व्यवहार रखेगा, ठीक है ना। If you are nice to someone he will be nice to you. तो हम क्या देख रहे हैं कि नाइस के साथ लगने वाला Preposition to है। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। देखिए तीन हमारे पास ADJECTIVES है जो कि आभारी को बताएगा, आप किसी के प्रति आभारी हैं तो इसके लिए हमारे पास तीन तरह के ADJECTIVES हैं आभारी कहने के लिए। आभारी, कृतज्ञ, आप उसको जो हिंदी में कह दे, ठीक है ना। आभारी के लिए तीन हमारे पास वर्ड है। देखिए, एक हमारा वर्ड है ग्रेटफुल, ज्यादा इसी का प्रयोग होता है। एक हमारा है ऑब्लाइज्ड और एक हमारा है इनडेटेड। इसको, इसमें बी साइलेंट होता है, इसमें बी को नहीं पढ़ा जाता है। चलिए, तो हमारे पास तीन ADJECTIVES हैं, ग्रेटफुल, ऑब्लाइज्ड और इनडेटेड। इनका हिंदी क्या होता है? इनका हिंदी होता है आभारी, कृतज्ञ। देखिए, अगर आप किसी व्यक्ति के प्रति आभारी हैं, ये दो तरह का PREPOSITION लेता है, लेकिन उनके भीतर है ना अंतर है, उनके बीच अंतर है। अगर आप किसी व्यक्ति के प्रति आभारी होते हैं, थोड़ा ध्यान दिया जाए, तो उस मामलों में हम टू का प्रयोग करते हैं, मतलब टू पर्सन, है ना। अगर आप किसी व्यक्ति के प्रति आभारी होते हैं तो टू पर्सन, और किसी चीज के प्रति आभारी होते हैं तो फोर थिंग, मतलब कि ये टू और फोर दोनों लेने वाले ये ADJECTIVE है, ठीक है ना। ये ADJECTIVE टू और फोर दोनों लेते हैं, लेकिन उनके बीच का अंतर है पर्सन और थिंग। जैसे कि एक वाक्य को लिखा जाए, I am grateful, ठीक है ना, your help, ठीक है ना। चलिए, अब इसका हिंदी क्या निकलेगा? मैं आपकी मदद का आभारी हूं, आपका आभारी नहीं हूं, आपके मदद का आभारी हूं। हमें देखिए, your help क्या हो गया? थिंग ना हो गया। Your help क्या बना? थिंग बना। अब थिंग के साथ हम PREPOSITION का क्या यूज करेंगे? ग्रेटफुल फॉर, ग्रेटफुल टू नहीं, यही पर गलत है, ठीक है ना। I am grateful for your help, कहिएगा सर ये तो मदद तो आदमी ही ना कर रहा है, लेकिन आदमी नहीं दिया हुआ है, हेल्प दिया हुआ है। मैन मेंशन होना चाहिए, अगर टू लेना है तो व्यक्ति को यहाँ आना होगा, ठीक है। वो हेल्प व्यक्ति नहीं दिया है, लेकिन यहाँ पर व्यक्ति मेंशन नहीं है, व्यक्ति का जिक्र नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर हेल्प का जिक्र है और हेल्प एक थिंग में आता है। तो कहने का तात्पर्य क्या है? I am grateful, यहाँ पर टू का यूज जो होगा वो गलत होगा। यहाँ पर टू के जगह पर क्या यूज होना चाहिए? टू के जगह पर यहाँ पर फोर का यूज होना। चलिए, यही मैं आपको समझाना चाहता हूं। एक और वाक्य देख सकता हूं जिसमें कि व्यक्ति और वस्तु दोनों होंगे। लेटर में हम लोग कैसे लिखते हैं? आई शैल बी इंडेटेड, ठीक है ना, टू you for your, ठीक है ना, एडवाइस। चलिए, हम लोग लेटर में ऐसे चीजों को मेंशन करते हैं। मैं आपका, ठीक है ना, सॉरी यहाँ पर यू होना चाहिए। चलिए, मैं आपका भारी रहूंगा, आपके किस चीज के लिए? आपके सलाह के लिए, मतलब वो सलाह को पॉजिटिव मानता है वो व्यक्ति। तो देखिए यहाँ एडवाइस क्या है? थिंग है। थिंग के साथ क्या इस्तेमाल हो गया, है ना, your advice के, your advice के साथ क्या इस्तेमाल हो गया? फोर। और यहाँ पर व्यक्ति है, यहाँ पर पर्सन है, आप ऐसे समझें, तो पर्सन के साथ क्या यूज हुआ? टू। यहाँ पर ये your advice क्या हुआ? थिंग हुआ, और इस थिंग के लिए क्या यूज किया गया? फोर।
तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट ये तीनों एडजेक्टिव हैं, ठीक है ना। आपको बार बार ये मिलेंगे, बार बार ये एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो आपको थोड़ा सा दिमाग से सोचना होगा कि हम थिंग के लिए यूज कर रहे हैं कि हम पर्सन के लिए यूज कर रहे हैं। अगर पर्सन के लिए यूज कर रहे हैं तो इनके साथ टू, और थिंग के लिए अगर यूज कर रहे हैं तो इनके साथ फोर। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं। देखिए अब हमारा जो नेक्स्ट जो हिंदी हम लेके चल रहे हैं वो शब्द है घृणित। घृणित, घृणित नहीं समझ में आता है तो आप ऐसे समझिए, नफरत से भरा हुआ, नफरत से भरा हुआ। चलिए अब हम इससे जुड़े हुए कुछ ADJECTIVES को देखेंगे, ठीक है ना। घृणित, घृणा से भरा हुआ, आ, आ, क्या कहते हैं, नफरत से भरा हुआ के लिए हमारे पास क्या अच्छे एडजेक्टिव है। देखिए इससे जो जो जुड़े हुए एडजेक्टिव है वो है एबहोरेंट। देखिए आपको पिछले वीडियो में बताया गया था कि अगर हम किसी वर्ड के कैटेगरी को चेंज करते हैं तो प्रीपोजिशन बदल भी सकता है और नहीं भी बदल सकता है, ठीक है ना। प्रीपोजिशन बदलता भी है और नहीं भी बदलता है। चलिए पहले एबहोरेंट पर थोड़ा सा हम चर्चा खास तौर पर करेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। चलिए एबहोरेंट क्या है, पार्ट ऑफ स्पीच से एबहोरेंट क्या है, क्या आपको पढ़ाया जा रहा है, तो एडजेक्टिव पढ़ाया जा रहा है, तो डेफिनेटली एडजेक्टिव है, ठीक है ना। चलिए एबहोरेंट जब एडजेक्टिव है तो प्रीपोजिशन क्या लेगा, टू लेगा। अब चलिए इसका नाउन फॉर्म क्या हो जाएगा, एबहोरेंस। देखिए ये अभी था एडजेक्टिव है, अब जो है ये नाउन है। तो नाउन के साथ हम बात बात बताना चाहते हैं। अभी जो नाउन वाली जो क्लास मैंने मिस किया है, मैंने आपको बताया था कि थोड़े से नाउन शेष बच गए हैं और उनको एडजेक्टिव वाले वीडियो में हम उनको एडजस्ट कर देंगे, आपका वो लॉस नहीं होगा, आप उसके लिए एकदम निश्चिंत रहें, ठीक है ना। तो देखिए अब मैं बताना चाहता हूं कि एबहोरेंस नाउन होगा जिसके साथ हम प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग करेंगे। देखिए कैटेगरी बदला, प्रीपोजिशन बदला, ये एडजेक्टिव नाउन बन गया, प्रीपोजिशन चेंज हो गया। तो प्रीपोजिशन बदलता भी है और नहीं भी बदलता है, दोनों बातें हैं। ऐसा नहीं कि बदल ही जाएगा, नहीं भी बदल सकता है, लेकिन यहाँ पर बदल रहा है, ठीक है ना। ये एबहोरेंट वाले मामलों में प्रीपोजिशन चेंज हो रहे हैं। चलिए इसका वर्ब बना देते हैं एबहोर। एबहोर जब वर्ब हो जाएगा तो नो प्रीपोजिशन। देखिए प्रीपोजिशन कितना वेरिएबल चीज है।
ठीक है ना। Preposition पर कमांड करने के लिए ना प्रैक्टिस, ए लॉट ऑफ प्रैक्टिस की जरूरत है, इसको काफी और काफी प्रैक्टिस की जरूरत है, तभी जाकर के पकड़ बनेगा। चलिए, तो एबहोरेंट का अगर हम प्रयोग करते हैं तो टू, एबहोरेंस के साथ प्रयोग होगा तो ऑफ, और एबहोर को अगर हम प्रयोग में लाते हैं तो इसके साथ नो Preposition। जैसे कि आप ये वाक्य देखिए, अगर मुझे कहना है कि मैं हिंसा से नफरत करता हूं, चलिए मैं नहीं चाहता हूं कि हिंसा किसी प्रकार का हिंसा हो, ठीक है ना, मैं हिंसा से नफरत करता हूं। देखिए नफरत करता हूं, करता ताती ते, तो ये ये सिंपल प्रेजेंट टेंस। नफरत करना यहां पर वर्ब है, नफरत करना क्या है यहां पर वर्ब है। अब हम चाहते हैं ना कि इसको हम एबहोर से बनाएं, इस चीज को हम एबहोर से बनाएं, तो मैं हिंसा से नफरत करता हूं, इसको हम कैसे बनाना चाहते हैं तो बनेगा आई एबहोर, यहाँ पर टू नहीं होगा, यहाँ पर ऑफ नहीं होगा, किसी तरह का Preposition नहीं होगा, क्योंकि जब एबहोर जब वर्ब होता है तो अपने साथ कोई Preposition नहीं लेता है। चलिए आई एबहोर वायलेंस, हमारा जो वाक्य इस तरह से बनेगा, ये आई एबहोर वायलेंस, मैं हिंसा से नफरत करता हूं। इसी चीज को अगर हम ADJECTIVE से बनाना चाहते हैं तो कैसे बनेगा, बात यही रहेगा, है ना, लिखने का ढर्रा चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। कैसे लिखूंगा, आई एम एबहोरेंट। देखिए एम क्यों लगा है, अभी थोड़ा देर पहले बात हुआ है कि किसी सब्जेक्ट के बाद आप डायरेक्ट ADJECTIVE नहीं रख सकते हैं, ठीक है ना, किसी भी सब्जेक्ट के बाद आप डायरेक्ट ADJECTIVE का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। एक सब्जेक्ट और ADJECTIVE के बीच में ना बी का आना जरूरी है। आप हिंदी को मत देखिए, हिंदी का नेचर क्या है, आप इंग्लिश को लेकर चलते हैं ना, आप हिंदी को ज्यादा मत देखिए। आई एबहोरेंट नहीं लिख सकता हूं, अगर हम ऐसा लिखते हैं आई एबहोरेंट तो ये वाक्य हमारा गलत बनने जा रहा है, ठीक है ना। देखिए ये हमारा सब्जेक्ट है, ये समझना होगा, ये हमारा क्या है, ADJECTIVE है, ठीक है। तो आई के साथ जो इस्तेमाल होने वाला हमें एक लिंकिंग वर्ब की जरूरत है, और वह है यहाँ पर am, I am abhorrent to violence. चलिए यही बात को मैंने ADJECTIVE से बना दिया। देखिए वर्ब से बना, कोई Preposition नहीं, ADJECTIVE से बना, Preposition यहाँ पर टू आ गया। और इसी को अगर नाउन से बनाता हूं तो हम मैं कैसे लिख सकता हूं, आई हैव एबहोरेंस ऑफ। देखिए अब नाउन जब ये रूप लेगा तो अपने साथ Preposition क्या लेगा, of. I have abhorrence of. चलिए अब आपको जो लिखना है आप लिख सकते हैं। तो यही मैं आपको समझाना चाहता हूं कि कुछ मामलों में कैटेगरी बदलने से Preposition चेंज होता है और कुछ मामलों में चेंज नहीं होता है। तो एबहोरेंट एक बहुत ही मतलब समझिए कि एक हाई फ्रीक्वेंसी का वर्ड है जो कि एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। चलिए तो घृणित या नफरत से भरा होने के लिए हमारे पास और क्या वर्ड है एबहोरेंट के अलावा, उनको भी थोड़ा सा देख लेते हैं।
चलिए एबहोरेंट के अलावा हमारे पास और भी वर्ड है, जैसे कि रिपग्नेंट, घृणा से भरा हुआ, एलर्जिक, और एक तरह से आप ले सकते एवर्स। एक तरह से एवर्स भी होता है ना, आप अगर कोई चीज के प्रति एवर्स करते हैं तो आप उसको नहीं चाहते हैं, आप में अनिच्छा की भावना रहती है, ठीक है ना, आप उसे एक तरह से घृणा करते हैं। ओके, चलिए, तो हमारे पास ये चार जो कॉमन वर्ड है जिनके साथ हम Preposition to का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना, इनके साथ आने वाले जो Preposition होंगे Preposition to। चलिए एक इंपॉर्टेंट बात यहां मैं मेंशन करना चाहूंगा, देखिए एवर्स, ठीक है ना, एवर्स के साथ हम Preposition क्या यूज करते हैं, टू। अभी बात यही ना चल रहा है, एवर्स के साथ Preposition to का प्रयोग करते हैं। आमतौर पर होता क्या है, देखिए टू के बाद हम वर्ब का पहला रूप का प्रयोग करते हैं, to plus V one, to plus हम वी वन का प्रयोग करते हैं, टू के बाद ना वर्ब का पहला रूप आता है। लेकिन कुछ मामलों में टू के साथ हम वी फोर का भी प्रयोग करते हैं, और वैसे एक मामला एवर्स टू के साथ बनता है, यानी कि कहने का तात्पर्य क्या है कि एवर्स टू के बाद यदि कोई वर्ब अगर आता है तो वो वी वन में नहीं होगा, ठीक है ना, वो वी फोर में होगा, मतलब उसके साथ हम उसके साथ हम आईएनजी का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ये बात है कि एवर्स टू के साथ आने वाले जो वर्ब होंगे वो वी वन में ना होकर के वो वी फोर में होंगे, जबकि अधिकांश अधिकांश कहिए क्या, मोस्ट ऑफ टू के साथ आने वाले जो वर्ब होते हैं ना वो वी वन होते हैं। ये बात इंपॉर्टेंट है कि टू के बाद आने वाले वर्ब वी वन होते हैं, ठीक है, लेकिन एवर्स टू के साथ जब हम वर्ब का इस्तेमाल करेंगे तब हम वी फोर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जैसे कि एक वाक्य देखिएगा, चलिए आप इस वाक्य को देखिए, मुझे तुमसे बात करने में कोई परहेज नहीं है, मतलब मैं तुमसे बात कर सकता हूं और इसके प्रति मैं किसी तरह का नफरत नहीं रखता हूं, हमको ऐसा कहना है, ठीक है ना। मुझे तुमसे बात करने में कोई परहेज नहीं, मतलब नफरत वाली बात कर रहा है कि मुझे नफरत नहीं है। चलिए मैं बात कर सकता हूँ, इसको अगर बनाना है तो कैसे लिखूंगा, I am not, नहीं के लिए तो लिखना होगा ना नॉट। चलिए अब नफरत या अनिच्छुक या जो भी हम वर्ड लेके चल रहे हैं वो क्या लेके चल रहे हैं, उसके लिए एवर्स लेके चल रहे हैं, I am not averse. चलिए मेक अंग्रेजी क्या होता है, वैसे इन होता है, ये लेता क्या है, एवर्स क्या लेता है, तो एवर्स टू लेता है। अब हमें क्या लिखना चाहिए, क्या हमें टॉक लिखना चाहिए, है? क्या हमें टॉक लिखना चाहिए, टॉक नहीं लिखना चाहिए, ठीक है ना, टॉक नहीं लिखना चाहिए। एवर्स टू के बाद आने वाले जो वर्ब होंगे वो वी फोर में होंगे, नहीं तो चलिए अब हम कैसे लिखेंगे, I am not averse to talking to you, I am not averse to talking to you, हमारा वाक्य ऐसे बनेगा।
तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है आपके लिए। इसमें जो ADJECTIVES जो पूछे गए हैं वही मैं बात कर रहा हूँ जो एग्जामिनेशंस में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, जो आपको बार बार मिलेंगे, सेट में मिलेंगे। अगर आप अंग्रेजी में कुछ पढ़ते हैं तो उनमें ये मिलने वाले हैं। ये सब मतलब समझिए कि ये कंटेम्प्रोरी ADJECTIVES हैं। चलिए कुछ हम बात को हम और आगे लेके चलते हैं। देखिए इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे एडजेक्टिव हैं जिसके साथ हम Preposition to का प्रयोग करते हैं। थोड़ा उनको भी देखा जाए, उनका एक चार्ट मैं आपको दे देता हूं। चलिए पहले इतना को समझा जाए, ठीक है ना। देखिए क्या कर रहा है, एकिन, सिमिलर, एनालोगस और आइडेंटिकल, ये चार बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और इसका मतलब होता है समान, है ना। समान मतलब एक जैसा। सिंपल तरीके से इसको अगर हम कहते हैं तो इसका हिंदी होता है समान, ठीक है ना। समान का मतलब एक जैसा, जो हूबहू लगे, जो देखने में एक जैसा लगे। चलिए एक एक एडिक्टेड का मतलब होता है लती, आप कोई काम करने के लती हैं। और एक कस्टम अथवा हैबिचुएटेड एक और ले लेते हैं, इसका मतलब होता है कि कोई काम करने का आप आदी हैं, ठीक है ना। ये लती का मतलब है कि उसके बगैर आप रह नहीं सकते हैं। और अगर आप कोई चीज के प्रति कस्टम्ड हैं या आप हैबिचुएटेड हैं, मतलब आप उसको जानते हैं, उसको करते हैं, वो चीज आपके लिए नया नहीं है। ओके, तो एक कस्टम और हैबिचुएटेड का मतलब हो जाएगा आदि। आप समझिए आप उसके आदि हैं, आप उसके प्रति, उस काम करने के प्रति आप अभ्यस्त हैं, मतलब वो आपके लिए चीज नया नहीं है, ठीक है ना। चलिए एक को हम लोग देखेंगे। और कॉन्ट्ररी और अपोजिट का हिंदी होता है विपरीत, ठीक है ना। कॉन्ट्ररी और अपोजिट का हिंदी होता है विपरीत। चलिए वाक्य से इनको पहले समझा जाए, क्या मैं लिख सकता हूं, एक वाक्य को देखा जाए। चलिए हम इसका क्या हिंदी निकालेंगे, my problems are akin to yours. इसका हिंदी क्या निकलेगा कि मेरी समस्याएं तुम्हारी समस्याओं के समान है। देखिए अकिन टू, हमें यहाँ पर अकिन के जगह पर मैं सिमिलर भी लिख सकता हूँ, ठीक है ना, आइडेंटिकल भी लिख सकता हूँ। सभी वर्ड एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। चलिए एडिक्टर और एडिक्टेड का मतलब लती, आप कोई चीज खाने पीने का लती है या आप कोई चीज गलत, खासतौर पर गलत चीज के प्रति आप लती है, मतलब उसके बगैर आप रह नहीं सकते हैं। जैसे कि आप इस वाक्य को देखिए, he is addicted to, he is addicted to opium. इसका हिंदी ओपियम का मतलब अफीम होता है, ठीक है ना। हिंदी क्या निकलेगा कि वो अफीम का आदी है, अफीम का लती है, मतलब कि बिना अफीम के वो रह नहीं सकता है। चलिए एक कस्टम टू के साथ एक इंपॉर्टेंट वर्ड, चलिए एक इंपॉर्टेंट बात समझिए, एक कस्टम तो एडजेक्टिव है, ये समझ में आ रहा है। अच्छा ये टू वाला वीडियो है तो जाहिर सी बात है कि मैं टू के बारे में बात कर रहा हूं। चलिए अब एक कस्टम टू के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इसके बाद आने वाला जो वर्ब होगा ना वो भी फोर में होगा, ए वर्स टू की तरह। देखिए कुछ ऐसे गिने चुने एक्सप्रेशंस हैं जिनमें टू लगा रहता है, थोड़ा ध्यान दिया जाए, ये बिना टू का कभी आएगा भी नहीं, ठीक है ना। इसके साथ टू ऑलवेज और ऑलवेज लगा रहेगा, एक कस्टम के साथ टू ऑलवेज और ऑलवेज लगा रहेगा। अब इसके बाद यदि कोई वर्ब आता है तो वो जो होगा वो भी फोर में होगा। जैसे कि एक आप वाक्य को देखिए, ही इज, डायरेक्ट इंग्लिश में लेके चलता हूं, accustomed to, he is accustomed to getting up late, he is accustomed to getting up late. इसका हिंदी क्या निकल कर आएगा? इसका हिंदी ये निकल कर आएगा कि वह व्यक्ति देर से उठने का, है ना, गेट अप मतलब उठना, ठीक है ना, वह व्यक्ति देर से उठने का आदी है, अभ्यस्त है, मतलब कि वो रोज देर से ही उठता है, ठीक है ना। तो बड़ा बात क्या है इसमें, बड़ा बात इसमें यह है कि कस्टम टू के बाद आने वाले जो वर्ब होंगे वह भी फोर में होंगे। चलिए थोड़ा सा देखा जाए कॉन्ट्रेरी और अपोजिट, ये दोनों का मतलब होता है विपरीत। जैसे अगर कहना है चलिए एक छोटा सा वाक्य देखा जाए, क्या कह रहा है कि उम्मीद के विपरीत टीम अच्छी खेली, ठीक है ना, मतलब लोगों ने उम्मीद नहीं किया था कि ये टीम इतनी अच्छी खेलेगी, लेकिन टीम काफी अच्छी खेली और वो लोगों की उम्मीद के विपरीत था। चलिए इसको हम कैसे बनाएंगे देखते हैं। विपरीत के लिए पहले हम वर्ड क्या लेके चल रहे हैं, कॉन्ट्रेरी अथवा अपोजिट। कॉन्ट्रेरी एक सुंदर वर्ड है, इसका इस्तेमाल किया जाए। Contrary to, contrary to expectation, ठीक है ना, उम्मीद होता है। Contrary to expectation the team, the team played well, the team played well. क्या देख रहे हैं कि कॉन्ट्ररी एक ADJECTIVES होगा, थोड़ा ध्यान दिया जाए। क्या देख रहे हैं कि कॉन्ट्ररी एक ADJECTIVES होगा जिसके साथ लगने वाला जो PREPOSITION होगा वो टू होगा। चलिए बच्चों, तो ये इंपॉर्टेंट ADJECTIVES हैं जिसके साथ हम लोग आमतौर पर हम टू का प्रयोग करते हैं। कुछ और ADJECTIVES को देखा जाए जिसके साथ हम टू लगा सकते हैं, टू लगाते हैं।
देखिए ये तीन एडजेक्टिव का मतलब क्या होता है, रेलेवेंट टू, पर्टिनेंट टू और रिलेटेड टू, ठीक है ना। इनका मतलब होता है संगत। संगत नहीं समझ में आता है तो आप समझिए कि ये समझिए कि जुड़ा हुआ, ठीक है ना। कोई चीज यदि किसी चीज से जुड़ा हुआ है तो वो रेलेवेंट है, पर्टिनेंट है और वो रिलेटेड है। तो आप इसका हिंदी आप समझ सकते हैं, इसका हिंदी होगा संगत। संगत नहीं समझ में आ रहा है तो आप समझिएगा जुड़ा हुआ, ठीक है ना। और इनके साथ हम क्या PREPOSITION का इस्तेमाल करेंगे, टू का, ठीक है ना। इसके साथ हम जो PREPOSITION का इस्तेमाल करेंगे वो टू का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि आप इस वाक्य को देखिए, चलिए देखिए एक बहुत ही सरल तरह का एक वाक्य लिखा गया है, our preparation should be relevant to the syllabus. इसका हिंदी क्या हुआ कि हमारी तैयारी सिलेबस के अनुरूप होना चाहिए, सिलेबस के संगत होना चाहिए, यानी कि सिलेबस और हमारी तैयारी एक सा होना चाहिए। चलिए ये तो बातें हुई। चलिए कुछ और वर्ड्स है जिसके साथ हम टू का प्रयोग करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये होने वाले हैं, ठीक है। जैसे कि वर्ड देखिएगा इंडिजिनस और एक वर्ड है नेटिव, ठीक है ना। दोनों का अर्थ होता है देसी, स्वदेशी, देशज। आप ऐसे समझिए, अगर कोई चीज अगर कहीं अगर इंडिजिनस है अथवा नेटिव है, यानी कि वो उसी देश में पाया जाता है, मूल रूप से वो उसी देश का है। देखिए अब कंगारू तो दुनिया में हर जगह पाए जाते हैं, कंगारू एक ऐसा जानवर है कि दुनिया में हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन यह किस देश के मूल ये जानवर हैं, तो ये ऑस्ट्रेलिया के मूल जानवर हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के लिए क्या होंगे, इंडिजिनस होंगे, नेटिव होंगे, ठीक है ना। अगर हम ऐसे लिखना चाहते हैं तो हम इसको इस प्रकार लिख सकते हैं, the kangaroo, the kangaroo is indigenous to, indigenous का मतलब देसी, स्वदेशी, ठीक है ना, उसी देश में जिस देश के लिए बात किया जा रहा है। The kangaroo is indigenous to Australia.
The kangaroo is indigenous to Australia. चलिए इसी प्रकार हम क्या लिख सकते हैं, देखिए तो हम लिख सकते हैं the tulsi is, the tulsi sorry the tulsi is native to India. और ये जो तुलसी है, तुलसी दुनिया में अन्य जगहों पर भी पाए जाते हैं, लेकिन ये मूल रूप से किस देश का प्लांट है? ये भारत का प्लांट है। तो क्या लिखा जा सकता है? The tulsi is native to India. चलिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है बच्चों। ये सारे के सारे के सारे जो भी ADJECTIVES हैं, ये काम के ADJECTIVES हैं। आप PREPOSITION तो सीख ही रहे हैं, इसके अलावा आप <coughs> वर्ड के अर्थ को भी देख रहे हैं, ठीक है ना। तो ये आपको दोहरी फायदा आपको ये देने वाला ये वीडियो सेशन है। चलिए हम बात करते हैं तीन एडजेक्टिव जो कि इंपॉर्टेंट है। एक ब्लाइंड है, एक आपका डीफ है और एक आपका लेम है, ठीक है ना। देखिए अगर आप आंख से, ब्लाइंड मतलब अंधा, आप ऐसे समझिए, ठीक है ना। ये दो तरह का ये PREPOSITION लेता है। ब्लाइंड के साथ टू टू का भी प्रयोग करते हैं और ब्लाइंड के साथ हम इन का भी प्रयोग करते हैं। ओके, अगर आप आंख से अंधे हैं, ठीक है ना, मतलब आपके पास आंख नहीं है, ठीक है, तो ब्लाइंड के साथ हम इन का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर आप कोई चीज को देख सकते हैं लेकिन देखते नहीं, अनदेखी करते, अनदेखी का भाव आप अगर हमें दिखलाना है कि कोई चीज को आप देख सकते हैं लेकिन आप देखते नहीं हैं, ठीक है ना, आपको दिखाई देता है लेकिन आप जानबूझ के देखते नहीं है, अनदेखी के सेंस में हम लोग ब्लाइंड टू का प्रयोग करते हैं। देखिए जब आपके पास आंख नहीं है तो फिर इन, अनदेखी के सेंस में टू। जैसे आप इस वाक्य को देखें, चलिए आप इस वाक्य को देखिए, वो एक आंख से अंधा है, हमें बनाना है, हम इसको किस तरह से डील करेंगे, ही इज ब्लाइंड. देखिए अब आपके पास आंख ही नहीं है, ठीक है ना, एक आंख तो है ही नहीं, तो एक आंख से अंधा है, इस मामलों में हम क्या इस्तेमाल करने वाले हैं, इन। यहाँ पर टू का जो यूज होगा वो गलत होगा। देखिए टू गलत होगा, ऑफ गलत होगा, ये सब गलत होने वाले PREPOSITION है, वाक्य के अनुसार ये सब गलत हो जाएंगे। तो is blind to one eye. चलिए वो एक आंख से अंधा है। चलिए एक दूसरा वाक्य देखेंगे।
चलिए आप इस वाक्य को देखिए, वह हमारे समस्याओं के प्रति अनदेखी करता है या हमारी समस्याओं को अनदेखी करता है, और इसे हमें ब्लाइंड से बनाना है, ठीक है ना, ब्लाइंड से बनाना है। तो इस मामलों में जब हम कोई चीज को अनदेखी करते हैं, मतलब देखते नहीं है, कंसीडर नहीं करते हैं, तो इस मामलों में PREPOSITION क्या लगना चाहिए, PREPOSITION टू लगना चाहिए। वह हमारी समस्याओं के प्रति अनदेखी करता है अथवा समस्याओं को अनदेखी करता है। हम इसे किस प्रकार बनाएंगे, ही इज, अगर हमें बनाना होगा तो कैसे लेके चलेंगे, ही इज ब्लाइंड टू, यहां पर टू का प्रयोग होना चाहिए, our problems, he is blind to our problem. चलिए इसी तरह से डीप में भी दो तरह की बातें हैं। देखिए अगर आपके पास कान नहीं है, आप कान से बहरे हैं, ठीक है ना, तो कान नहीं के रहने के सेंस में डीप के साथ हम ऑफ का प्रयोग करेंगे। अगर आपके पास कान नहीं है, मतलब कान नहीं है इन सेंस का मतलब आपका कान काम नहीं करता है, आप बहरे हैं, तो उस सेंस में हम डीप के साथ ऑफ का प्रयोग करते हैं। लेकिन अगर आप कोई चीज को अनसुनी कर देते हैं, सुनते नहीं हैं, जबकि सुनना चाहिए आपको, अनसुनी करने के मामलों में अगर आप कोई चीज को सुन सकते हैं लेकिन सुनने की कोशिश नहीं करते हैं, इस मामलों में हम डीप के साथ PREPOSITION टू का प्रयोग करेंगे। यानी कि ये दोनों PREPOSITION लेने वाले ADJECTIVE है। अब हमें वाक्य को देखना पड़ेगा कि वह कान का मामला है या कोई चीज को अनसुनी करने का मामला है। जैसे कि अगर ये देखते हैं, he is deaf of both ears, थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, he is deaf of both ears, इसका हिंदी क्या निकलेगा, वो दोनों कानों से बहरा है। यहाँ पर बहरा का सेंस है, ठीक है ना, यहाँ पर बहरा का सेंस है। आप सरल तरीका से आप ऐसे समझिए, तो जब बहरा का सेंस हो जाएगा तब वहां पर डीफ ऑफ, लेकिन जब आप कोई चीज को अनसुनी कर देते हैं, ठीक है ना, तो उस मामलों में डिफ टू। जैसे कि हम लोग कहीं जाते हैं, किसी अधिकारी से कोई चीज बार बार कहते हैं लेकिन अधिकारी सुनते नहीं है, है ना, मतलब उसको अनसुनी कर देते हैं। इसको कैसे लिखेंगे, द ऑफिसर, अगर इसी चीज को लिखा जाए, the officer was deaf to our request, यानी कि हम लोग बार बार प्रार्थना कर रहे थे लेकिन ऑफिसर वो सुनने को तैयार नहीं था। चलिए लेम के साथ केवल एक ही PREPOSITION है, लेम का मतलब होता है लंगड़ा, और इसके साथ केवल एक ही बात है कि लेम के साथ हम PREPOSITION ऑफ का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। हम लिख सकते हैं he is lame of both legs, वो दोनों पैरों से लंगड़ा है या वो एक पैर से लंगड़ा है, हमको जो भी कहना है लेम के साथ केवल एक ही PREPOSITION है, डीप के साथ दो, देखिए डीप के साथ दो, ब्लाइंड के साथ दो, लेकिन लेम के साथ केवल एक ही PREPOSITION काम करेगा, he is lame of one leg.
तो बच्चों आज का हमारा वीडियो सेशन इतना ही रहेगा। हमने सभी Important Adjectives को देखा है, देखे हैं कि कैसे कोई एडजेक्टिव अपने साथ टू लेता है, कोई एडजेक्टिव इन भी ले लेता है। तो ये सारे वेरिएबिलिटी मैंने इस वीडियो सेशन में क्लियर कर दिया है। फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ इसमें कमी रह गई है तो आप अपने विचार को जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। आज की बात बस इतना ही रहेगा। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें तो आपको ये पूरी बात समझ में आएगी। ठीक है, आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.